Hi students, welcome to my new video of Vishakha Classes. मैं VISHAKHA MISS और आज के आपके लिए लेके आई हूँ मॉड्यूल टू का second lesson means chapter eight partnership account. लेकिन हम इसमें देखने वाले हैं यूनिट वाइज, तो आज मैं आपको देने वाली हूँ इसका introduction to partnership account. अगर जो भी स्टूडेंट्स BCom कर रहा हो या जो भी BCom हो गया या ट्वेल्थ स्टैंडर्ड्स कर रहा हो, इलेवेंथ में हो अभी, तो ये वाला लेसन उन सभी स्टूडेंट्स के लिए भी है, सिर्फ सीए स्टूडेंट्स के लिए नहीं है। इसमें जो भी मैं कॉन्सेप्ट पढ़ाने वाली हूँ, जो आपको क्लियर करने वाली हूँ, वो सभी स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट है। ठीक है, ये सब हम कॉन्सेप्ट इसमें सीखेंगे, लेकिन हमें कुछ पॉइंट जानना है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली बात तो क्या है कि पार्टनरशिप होता है क्या है। पार्टनरशिप वो होते हैं जब दो या दो से ज़्यादा जब पार्टनर एक साथ आते हैं, एक कोई बिजनेस फॉर्म करते हैं, वो बिजनेस में अपना काम वाम करते हैं, उस बिजनेस में उनको प्रॉफिट या लॉसेस कुछ मिलता है, वो दोनों के बीच में अपने जो भी हिसाब से उन लोग वो डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। तो पार्टनर का मतलब क्या होता है, जब पार्टनर कोई रिलेशनशिप बनाने के लिए प्रॉफिट या लॉस के लिए बिजनेस बनाता है, उसे हम बोलते हैं पार्टनरशिप। तो पार्टनरशिप को जब हम अलग-अलग पार्टनरशिप बेसिक्स होते हैं, अकाउंट अलग-अलग बनाना पड़ता है। जैसे कभी पहले दो पार्टनर थे तो तीसरा पार्टनर आ गया, फिर ऐसा होता है कि कोई रिटायर्ड हो गया हो, या फिर ऐसा होता है कि कोई मर जाता है, या फिर ऐसा भी होता है कि बिजनेस ही बंद करना पड़ जाता है। तो ऐसे अलग-अलग तरीके से पार्टनरशिप्स के फॉर्मली हम, अ, क्या बोलते हैं, एंट्रीज ट्रांजेक्शन्स रेडी होते हैं, वो हम बाद में देखेंगे। अभी हमारे लिए काम की चीज़ क्या है वो जानना जरूरी है। जो पार्टनरशिप एक्ट है वो हम यूज़ करते हैं 1932, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932। डेफिनेशन क्या दिया है, partnership is a relation between person who had agreed to share the profit of a business carried on by all or any of them extend or for all. तो पार्टनर होता है कि जब खुद के लिए बिजनेस कैरी करता है और एक्सटेंड फॉर द ऑल के लिए। अब इसमें फीचर्स क्या क्या दिया है, action of agreement as per agreement के हिसाब से बोला जाए तो एग्रीमेंट यहाँ पे फॉर्मल या रिटर्न एग्रीमेंट होता है, लेकिन ये necessary, not necessary to create a partnership के लिए भी होता है। बिजनेस, बिजनेस क्या होता है कि हम ओनली स्टेट में जो भी बिजनेस होता है, हम ट्रेड कम्युनिकेशन ऑक्यूपेशंस के लिए या प्रोफेशंस के लिए as per the section 2 sub section B के हिसाब से हम यहाँ पे देखते हैं। Sharing of profit, sharing of profit अलग-अलग तरीके से होते हैं, कोई रेशियो के बेसिस पे तो कोई या फिर कैपिटल के बेसिस पे। तो जो भी हमें शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट होगा वो section 4 of Indian partnership act 1932 के हिसाब से देखेंगे। म्यूचुअल एग्रीमेंट, हाँ म्यूचुअल एग्रीमेंट होना जरूरी है, दोनों के बीच में, अ, साइनिंग होता है कि दोनों पार्टनर हैं, प्रिंसिपल और एजेंट नहीं है, मतलब एक मालिक और एक नौकर नहीं है, दोनों ही पार्टनर है, दोनों ही मालिक है।
माइनर एज पार्टनर, माइनर का मतलब होता है अठारह साल से नीचे वाला जो रहता है उस वो उसको बोलते हैं हम पार्टनर। उसको एडमिट तो करते हैं बस, लेकिन किसके बेसिस पे, to share the profit only. वो लॉसेस के लिए फर्म में नहीं रहता है, वो सिर्फ प्रॉफिट के लिए ही फर्म में रहता है। ये आप माइनर पार्टनर का अच्छा खासा एग्जाम्पल दो। कोई कोई ऐसे रिचेस्ट पर्सन होते हैं जिनके बच्चों को फिर माइन एज द पार्टनर की अगर उनको ज़रूरत होती है एक और एक या दो पार्टनर के लिए, तो किसी बच्चे को पार्टनर बना दिया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कर देना, जिससे आपको मिलते रहेंगे मेरे चैनल्स के हर एक वीडियोस के नोटिफिकेशंस। अब आता है मैक्सिमम पार्टनर्स की बात की जाती है, तो एज पर द हमारा जो सेक्शन है 464 ऑफ द कंपनी एक्ट 2030 के हिसाब से, जो भी पार्टनर होगा वो should more than the hundred per number of person as the previous साल भी पर्पल। पहले क्या होता था, सिर्फ वहाँ पे दो, दो से लेके दस या दो से लेके बीस ऐसे ही होता था, अब चेंज हो गया है और अभी अभी maximum of number of member the partner firms are fifty होना चाहिए एज पर द 2014 के कंपनी इनकॉर्पोरेटेड रूल के हिसाब से। लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप की भी बात की जाती है तो यहाँ पे shortcoming of unlimited liability of all partners होता है, जहाँ पे हम लीगली पार्टनरशिप बनाई जाती है, जहाँ पे वो फर्म में सिर्फ प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के लिए या फर्म जो होता है वो is not only for the legally entries के लिए यहाँ पे होता है। फिर यहाँ पे जो ग्रोथ ऑफ ग्रोथ ऑफ जो इंडियन इकोनॉमिकली होती है वहाँ पे पूरा रोल प्ले करता है एंटरप्रेनरशिप भी और as well as the technique and the professionally man powers का भी वहाँ पे होता है। और जो government left Indian professional तो इंक्रीज द ट्रांजेक्शन होता है यहाँ पे। और हम जो लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप एक्ट देखेंगे वो 2008 में इंट्रोडक्शन उसका हुआ था। तो ये एल एल पी, हम इसको शॉर्टकट में एल एल पी बोला जाता है यहाँ पे। तो जो एल एल पी होता है जहाँ पे म्यूचुअल अराइज एग्रीमेंट बनता है, और एल एल पी में मे बी और टेंजिनेबल या इनटेंजिनेबल या नेचर हो या बोथ हो, टेंजिनेबल हो या इनटेंजिबल नेचर हो, जो भी पार्टनर होगा वो liable not liable to account of independently और अनऑथराइजली एक्शन के लिए। इसके बारे में हम और डीपली हम देखेंगे बाद में आगे जाके। Section two of Indian limited partnership act 2008 के हिसाब से Indian liability partnership as the partnership form register under this act and the Indian uh, liability partnership aggregate means any written agreement between the partner of limited liability partnership. Limited liability partnership का मतलब क्या होता है, जहाँ पे पार्टनरशिप बनते हैं कुछ एग्रीमेंट अंडर एक्ट के लिए। और इंडियन लायबिलिटी पार्टनरशिप एग्रीमेंट का मतलब होता है जहाँ पे रिटर्न एग्रीमेंट बना जाता है दो पार्टनर्स के बीच में कुछ rules and regulations and rights and duties को फॉलो करने के लिए।
Non application of Indian partnership act 1932 के हिसाब से यहाँ पे जो भी पार्टनरशिप होगा जो non apply to limited liability partnership होना चाहिए as per the India partnership act 1932, वो अलाउड वहाँ पे नहीं है। मिनिमम मेंबर्स की बात की जाती है तो यहाँ पे मिनिमम मेंबर्स टू ही होना चाहिए कि जब टू पार्टनर्स होंगे तो ही काम चलेगा। अब कभी-कभी ऐसा होता है कि पहले मिनिमम दो पार्टनर्स थे, दो पार्टनर में समझो एक ऑफ हो गया हो या मर गया हो या कुछ हो गया हो, तो जो पहले वाला जो होगा एक और दूसरा जो पार्टनर है वो पार्टनर क्या कर रहा है, वो जो कंपनी जो बिजनेस है वो चला रहा है, ठीक है, लेकिन छः महीने तक चलाएगा, ठीक है, छः महीने तक आप वो कर रहे हो तो आप पार्टनरशिप के लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप के एग्रीमेंट के अंदर आते हो, लेकिन छः महीने के ऊपर हो जाने के बाद वही अकेला उसका क्या बोलते हैं लायबिलिटी पर्सनली हो जाता है, वो फिर वो इंडियन लायबिलिटीज पार्टनरशिप में अंदर नहीं आता है क्योंकि उसका जो पीरियड ऑफ बिजनेस होता है तो वो ख़त्म हो जाता है। जब भी कोई मर जाता है, जब भी कोई चला जाता है, कुछ हो जाता है, तो आपके पास छः महीने होते हैं, छः महीने में आप दूसरा पार्टनर देखो जो इस सेम बिजनेस के आपके साथ कैरी कर सके, या फिर आपको छः महीने के अंदर अंदर वो बिजनेस ख़त्म करना रहता है। अब देखो दोनों के बीच में डिस्टिमेट क्या दिया है। पार्टनरशिप का इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 में लॉ है, वहीं एलएलपी के लिए लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप एक्ट 2008 है। रजिस्ट्रेशन पार्टनरशिप में ऑप्शनेबल है, लेकिन एलएलपी में कंपलसरी है। क्रिएटिंग बाय द एग्रीमेंट होता है पार्टनरशिप में, लेकिन एलएलपी में क्रिएट बाय लॉ होता है। बॉडी कॉर्पोरेटिव नहीं होता, लेकिन एलएलपी में होता है। सेपरेट लीगल एंट्रीज नहीं होती है, लेकिन एलएलपी में होती हैं। बाद में आता है partners do not have the prerequisite success होता है, लेकिन यहाँ पे होता है। यहाँ पे number of partner minimum two है, मैक्सिमम फिफ्टी है। वहीं एलएलपी में मिनिमम टू है बट नो मैक्सिमम लिमिट, वहाँ पे आप कितने भी पार्टनर्स वहाँ पे आप बना सकते हो। Firm can not own any asset, the partner own the asset of the firm यहाँ पे होता है, लेकिन एलएलपी में इंडिपेंडेंट एंट्री होता है, can own the assets. Unlimited liabilities होती हैं जहाँ पे partner are civil to joint liability for action other partner a firm for the liability extend to personally assets भी यहाँ पे यूज किए जाते हैं। वही liability of action of the contribution to the LLP होता है जो wrong wrongful act of omission या कमीशन ऑफ द पार्टनर्स होता है। यहाँ पे partners are the agent of the firm होता है एंड ईच अदर्स होते हैं। वही पार्टनर्स लायबिलिटीज में partner are the agent of the firm only and not for of other partner. यहाँ पे uh, हो तो क्या है, ये फर्म के लिए तो एजेंट है ही है, लेकिन एक दूसरे के लिए भी होता है पार्टनरशिप एक्ट में। यहाँ पे ऐसा नहीं होता, ये सिर्फ फर्म के लिए होते हैं लेकिन एक दूसरे के लिए नहीं होते।
अब आता है कि पार्टनरशिप डीप में होता क्या क्या है। पार्टनरशिप डीप में महाराष्ट्र में कंपलसरी है, जो हमारा पार्टनरशिप जो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 जो है वो महाराष्ट्र में कंपलसरी है, बाकी जगह कंपलसरी नहीं है। अब इस कंपलसरी के एग्रीमेंट में हमें क्या क्या लिखना होता है। फर्स्ट है name of the firm and and the partners. हम जो भी पार्टनर है उनका नाम क्या है और फर्म जो भी है, ड्यूरेशन ऑफ बिजनेस कितने महीने कितने टाइम तक रहेगा वो लिखना रहता है। अमाउंट ऑफ कैपिटल कितने पर्सन ने, कौन से कौन से पर्सन ने हमारे जो पार्टनर्स हैं वो कितना कितना कंट्रीब्यूशन वहाँ पे कर रहे हैं। जो भी अलाउड्स ऑफ ड्राइंग ड्राइंग होता है, जो भी हम लेते हैं बीच में हमारे कुछ पैसा कुछ पर्सनली घर पे यूज़ करने के लिए हम जो लेते हैं उसको हम बोलते हैं ड्राइंग। तो को कितना अलाउड करना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होना चाहिए, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो किस तरीके से होना चाहिए, या कोई पार्टनर्स को सैलरी अलाउड देना है क्या साइड बाय उसको, और कुछ राइट्स एंड ड्यूटीज़ क्या है, गुडविल्स का क्या है वहाँ पे, बाद में मतलब पेमेंट ऑफ जो भी ड्यूज जो भी रहेगा वो किस तरीके से होना चाहिए, अगर डिक्रीजिंग पार्टनर हो तो मेथड ऑफ कौन सा यूज़ करना चाहिए, और कुछ लॉसेस हो गए तो इंसॉल्वेंट ऑफ पार्टनर्स का क्या क्या प्रोसीजर होना चाहिए वो सब यहाँ पे आना चाहिए। Preparing of account and audit, ये preparing of account and audit कौन करेगा वो भी वहाँ पे दिखाना रहता है। अब को रूल से in the absence of partnership deed, जब पार्टनरशिप डीड नहीं बनाया जाता है तो क्या होता है, no partner has right to salary, कोई पार्टनर सैलरी नहीं मांग सकता है। No interest is allowed on capital, जब आप कैपिटल पे इंटरेस्ट नहीं चार्ज कर सकते हो, लेकिन अगर एग्रीमेंट बनाते हो तो इंटरेस्ट चार्ज होते हैं। ड्राइंग के लिए no interest is charge on drawing, आप जो ड्राइंग लेके जाओगे उस पर कोई चार्जेस नहीं लगेंगे। Interest at the rate of six percent per annum is to be allowed on the partner loan to the firm, जब पार्टनर कोई लोन लेता है तो उस पर सिक्स परसेंट का एनमली चार्जेस लगता है। और profit and loss are share equally, जब पार्टनरशिप डीड नहीं बनाते हैं तो जो भी हमारा प्रॉफिट एंड लॉस होगा उसको हम क्या बनाएंगे, इक्वली शेयर करते हैं। ठीक है, इस तरीके से आपको यहाँ पे क्वेश्चन ली पूछे जाएंगे। अब आता है पावर ऑफ पार्टनर। तो पावर ऑफ पार्टनर क्या क्या हो सकता है कि वो buying and selling of goods कुछ भी कर सकते हैं, और जो भी रिसीव पेमेंट होता है वो किसी के भी बदले वो खुद भी ले सकते हैं क्योंकि वो पार्टनर होता है। ड्राइंग चेक या ड्राइंग या कुछ भी एक्सेप्ट या कोई भी बिल होता है वो खुद एक्सेप्ट कर सकता है in the name of the firm के नाम पे। बोरोइंग मनी, किसी यहाँ से पैसा लेना है वो भी ले सकते हैं। बाद में सबमिटिंग ऑफ कोई डॉक्यूमेंट या फॉर्म्स हो गए हैं या ओपनिंग ऑफ बैंक अकाउंट हो गया है कुछ फर्म के नाम, मतलब अपने कंपनी के नाम यूज़ करके आप वहाँ पे अकाउंट ओपन यूज़ कर सकते हो कंपनी के लिए। विड्रॉ कुछ करना है तो फर्म के बिहाफ आप करना है। कोई एडमिनिस्ट्रेशन किसी का कोई पार्टनर को अंदर अगर आपको एक पार्टनर और अगर ज़रूरत हो तो वो भी आप ले सकते हो। Entry in the partnership on the behalf of firm, किसी की एंट्री करा सकते हो। इस तरीके से हमें यहाँ पे राइट्स मिलती हैं।
अकाउंट अकाउंट जहाँ पे आपको अकाउंट कैपिटल अकाउंट बनाया जाता है, जिसमें पार्टनरशिप के जो भी अलग अलग नाम से ए बी सी जो भी हमारे पार्टनर्स होंगे उनके नाम पे हम अलग अलग एंट्रीज यहाँ पे अवार्ड करेंगे। प्रॉफिट एंड लॉस के लिए प्रॉफिट एंड लॉस एक तरीके से देखा जाए तो trading account and the profit and loss account होता है, जो हर साल ख़त्म होने के बाद हम वहाँ पे बनाया जाता है। ठीक है, उसी को हम बोलेंगे यहाँ पे profit and loss appropriation. Same होता है, इसमें कुछ ज़्यादा अलग नहीं है। जनरल एंट्रीज आप सभी को मालूम है कैसे जनरल एंट्री करना है, तो उसके लिए मैं इतना भी बता नहीं रही हूँ। अब आता है इसमें अलग अलग हम मेथड यूज़ करते हैं, fix capital method and floating capital method. Fix capital का मतलब होता है जब पार्टनर्स जो भी होते हैं वो credit to partner capital account में हम डाल देते हैं और transaction to the current account होता है। जब तक डिसीजन नहीं लिया जाता तब तक कोई चेंजेस नहीं किए जाते हैं। लेकिन फ्लोटिंग कैपिटल मेथड में वहाँ पे करंट अकाउंट नहीं बनाते हैं, जो भी ट्रांजेक्शन जो भी पास होंगे वो कैपिटल अकाउंट में पास हुआ जाता है। और जो फिक्स कैपिटल मेथड में क्या होता है, फिक्स कैपिटल बैलेंस मेंटेन करना पड़ता है, लेकिन वही हमें फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड में बैलेंस को हमें फ्यूचर मतलब बार बार चेंजेस एट द टाइम होता रहता है। Interest on capital, interest on capital हमें देखना रहता है कि वो बारह महीने के लिए है, छः महीने का बाकी है, दो महीने का बाकी है, जितने महीने का रहेगा उसके हिसाब से हम यहाँ पे कैलकुलेशन करते हैं। ये देखिए कुछ इसी तरीके से कैलकुलेशन करना चाहिए। यहाँ पे अभी बारह महीने का लिया है, कभी छः महीने का लिया है, कभी दो दो महीने का लिए है, जैसे जैसे डेट्स उसमें बताएंगे उसके हिसाब से हम यहाँ पे चार्ज करते हैं। Interest on drawing, interest on drawing छः महीने के लिए चार्ज होता है, ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। कैपिटल रेशियो, कैपिटल रेशियो कैसे फाइंड किया जाता है, जैसे यहाँ पे मैं उदाहरण लेती हूँ पचास हज़ार और तीस हज़ार, जितने देखो यहाँ पे कितने जीरो, चार जीरो, यहाँ पे चार जीरो कैंसिल कर दो, बचेगा सिर्फ क्या फाइव और थ्री, तो रेशियो क्या हो गया फाइव टू थ्री। इस तरीके से आपको रेशियो यहाँ पे फॉर्म करना रहता है। ये देखिए सेम यहाँ पे आपको फॉर्मेट आपका वही रहेगा ट्रेडिंग अकाउंट के जैसे ही, पर्टिकुलर बाद में अपना अमाउंट हो गया, पर्टिकुलर अमाउंट हो गया, ऊपर डेबिट एंड क्रेडिट लिख दोगे, प्रॉफिट एंड लॉस लिख दोगे। सेम ऐसे सैलरी देना, इंटरेस्ट देना, रेंट हो गया, नेट प्रॉफिट ट्रांजेक्शन जो भी देंगे वो सभी हमें यहाँ पे यूज़ करना है। फिर पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनता है, तो पार्टनर जो जो पार्टनर जो जो करेगा उसके हिसाब से वहाँ पे वो एंट्री हमें यहाँ पे अपलोड कर देनी है, इसके हिसाब से हमें यहाँ पे करना है। उसमें और कुछ एक्स्ट्रा आपको कुछ नहीं करना रहता है। तो यहाँ पे आपका ये लेसन कंप्लीट हो जाता है। समरी राइटिंग दिया है, समरी राइटिंग को एक बार अच्छे से रीड कर दो जिससे आपसे सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। नीचे कुछ एक्स्ट्रा और भी दिए गए हैं तो वो भी आप अच्छे से पढ़ लो जिससे आपको यूज़फुल हो जाएगा। सम्स दिए गए हैं वो भी आप कर सकते हो।
तो इस तरह से हमारा यहाँ पे यूनिट वन कंप्लीट हो जाता है और भी यूनिट्स बाकी हैं, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करने वाली हूँ। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब करना भूलना नहीं और बेल आइकन क्लिक करना बिल्कुल नहीं भूलना। मैं और भी वीडियोस और भी अपडेट्स नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर मैं लेके आऊँगी। Bye, take care and all the best for your exams.